श्री गुर्चर्ण सरुज रज निजमन मुगन जोधार अरणों रगवर विमल जसजों दयाग रिबार चार बुति हीन तन जाने के सिमरो पवन कुमार बल बुति में द्याद हूँ मुः अरो कलेश में का जय हनुमान ज्यान कुण सागर जय कपी सति हूँ लोक उजागर राम दूत दुलित बल धामा अंजनि पुत्र पवन सुत नामा महावीर विक्रम बजरंगि कुमति निवार सुमति के संगि कंचन मरन विराज सुबेशा कारन कुंडल कुंचित केशा हाथ वज और धजा विराजे काधे मूझ जने उसाजे शंकर सुवन के सरी नंदन तेज प्रताप महा जग वन्दन विद्यावान गुणियत जातुर राम काज करिवेको आतुर प्रभुचरित्र सुनिवेको रसिया राम लखन सीता मन बसिया सुक्ष्मरूपधरि सियही दिखावा विकटरूपधरि लंक जरावा धीमरूपधरि असुर सहारे नावचंद्र के काज सवारे लाय संजीवन लखन जियाए श्री रगुवीर हरशियूर लाय रगुपधि की नहीं बहुत बराई तुम मब प्रिये भरत समभाई सहस बदन तुम रोयश गावे अस कही श्रीपधि कंठ लगावे सनकादिक ब्रह्मा दिमुनीशा नारद शारद सहत अहीशा यम्कु बेरदिक पाल जहां ते कभी को विद कही सके कहां ते तुम उपकार सुग्रीव ही की नहीं जाव मिलाय राजपद दीना तुमरो मंत्र विभीशन माना लंकेश्वर भय सब जग जाना युग सहस्त्र योजन परभानू लील्यो ताहि मधुर फल जानू प्रभु मुद्र का मेली मुखमाही जल दिलांगी गए अच्रजनाही दुर्गम काज जगत के जेते सुगम अनुग्रह तुमरे देते राम दुवारे तुम रखवारे ओतना क्या पिन पैसारे सब सुख लहे तुम्हारी सरना तुम रक्षक काउं को डरना आपन देज सभारो आपे तीनों लोग हाक तैकावे भूत पिसाच निकट नहीं आवे बहावीर जब नाम सुनावे ना से रोग हरे सब वीरा जब तन रंतर हनुमत वीरा संकट से हनुमान चुरावे मन क्रम वचल धान जो लावे सब पर राम तपस्वी राजा दिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन भल पावे चारोर प्रताप तुम्हारा है प्रसित जगत उजियारा साथु संत के तुम रखवारे असुरन कंदन राम दुलारे अश्क सिति नव निधि के दाता अस्वर दीन जान की माता राम रसायन तुम्हरे पासा सदा रहू रखु पति के दासा तुम्हरे भजन राम को भावे जनम जनम के दुख बिसरावे अंत काल रखु पति पुर जाई जहां जन महरी भक्त काहाई और देव का चित्त नधरई हनुमत सेई सर्व सुख करई संकट कटे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बलवीरा जय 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 हनुमान को साई कृपा कर हू गुरु देव किनाई ये शत्वार पाठ कर जोई छूटे ही बंद महा सुख होई जो यह पढ़ हनुमान चाली सा ओए सिंधिसा की गवरी सा तुल सी दास सदा हर चेरा की जय नातर दय महडेरा की जय नातर दय महडेरा की जय नातर दय महडेरा के जय तुल महडेरा की जय तुल की जय बंद मेड़ब दो की जय तूम की जय वादन की जय वादन पवनतन संकत हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहत रदय बसहु सुर्भू साक्षाच्ष्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्याई नमु नमह त्वमेव साक्षाच्ष्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली प्रिखुन आत्मिकार कुण्डलिनी साक्षाच्ष्री आदिशक्ति महाताजी श्री निर्मला देव्याई नमु नमु नम्हाटी नम्हाटी मु नमु नमु नो नमु नहीं है नाज। ओम त्वामेव साक्षात श्री कलकी साक्षात श्री आदि शक्ति माताजी श्री निर्मना देव्याई नमू नम्ना अम्त्वमेव साक्षाद, श्रीकल की साक्षाद, श्री सहस्त्रार स्वामे नी मोक्ष प्रदायनी माताजी, श्री निर्मना देव्यै नमो नमा ओम्नमस्ते गणपतये, त्वमेव प्रत्यक्षन्तत्वमसी, त्वमेव केवलं कर्तासी, त्वमेव केवलं धर्तासी, त्वमेव केवलं हर्तासी, त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासी, त्वम् साक्षादात्मासि प्रत्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद्यक्षाद अवा दक्षिनातात। अवा चोर्वातात। अवा धरातात। सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात। त्वम् वाम्मयस् त्वन्चिन्मया त्वम् आनन्दमयस् त्वम् ब्रम्हमया त्वम् सच्चिदानन्दाद्वितियोसी त्वम् प्रत्यक्षम् ब्रम्हासी त्वन् ध्यानमयो विद्यानमयोसी। सर्वन जगदि दम् त्वत्तो जायते सर्वन जगदि दम् त्वत्त स्तिष्ठती सर्वन जगदि दम् त्वैलय मेश्यती सर्वन जगदि दम् त्वै प्रत्यती त्वम् भूमिलापो नलो निलो नवः त्वम् चत्वारि वापदानी त्वम् गुनत्रयाती तः त्वम् देहत्रयाती तः त्वम् कालत्रयाती तः त्वम् मूलाधारस्थितोसिनित्यम् त्वम् शक्तित्रयात्मकाः वाम् योगिनो ज्यायन्तिनित्यम् वाम प्रम्हार वाम विष्णु वाम पूर वाम इंद्र वाम अग्नि वायु वाम स्थूय वाम चंद्रमास्थ्वं रम्हबूर भुवस्वरों गणादिं पूर्व मुच्चार्य वर्णादिं तदनंतरं अनुस्वार परतरह अर्धें दुलसितं कारे नरुद्धं पेतत्तव मनुस्वरूपं गकार पूर्वरूपं अकारो मध्यमरूपं अनुस्वारस्चांत्यरूपं बिंदुरुत्तर रूपं नादसंधानं सहिता संधिहि सैशा गणेश विद्या गणकर्शिहि निच्चत गायत्री छंदह गणपतिर देवता ओम्गंगणपतये नमहा पेकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमही तन्नोधंति प्रचोधयार् पेकदंतंच तुर्हस्तं पाशमं कुषधारिनं रदंच वरदव हस्तै विब्राणं मूशकत्वजं रक्तल्लं बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्त गन्धानु लिप्तांगं रक्त पुष्पैसु पूजितं भक्तानु कंपिनन्देवन जगत्कारणमच्युतं आविर पूतंच सुष्ट्यादव प्रक्रुते पुरुषात्परं बेवन ध्यायतियो नित्यं सयोगी योगी नाउवरः नमो व्रातपतः नमो गणपतः नम प्रमतपतः नमस्ते अस्तु लंबो दरायै कदंताय विग्ननाशिने शिवसुताय श्री वरगमूर्तः नमो नमः आतुर धोरी महा सुख दीजै जैसे पूध सिंधु महिपारा सुरसा बदन पैट विस्तारा आगे जाय लंक नीरोका मारे उलात गई सुर लोका जाय दिशन को सुख दीन्हा सीतानी रखि परम पदलीन्हा बाग उजार सिंधु महबोरा अतियातुर जमकातर तोरा अचे कुमार कुमार सनहारा लूम लपेटि लंक को जारा लाह समान लंक जरिगाई जै जै धुन सुरू पुर महभाई अब बिलंब के कारण स्वामी पुपा करण पूर अंतर यामी जै जै लखन प्राण के दाता आतुर होई दुख करहुन पाता जै गरिभर जै जै सुक सागर शुर समुह समरत भट नागर ओम हनु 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 मत हटी ले पैर हिमारु बज़ की की ले गदा पज्च्र ले पैर हिमारो महाराज पभुदा सुमारो ओमकार हुमकार महाप्रभु धावो बजे गादाहनू विलंब न लावो ओम हिंःंहिं हनू मन्त का पीसा ओम हुँँँँँँँँँँँँ अर्यूर्षीसा सत्य होगु हरी शपत पायके राम दूत धरु माहरु जायके जै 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 हनुमंत अदाधा दुख बावत चन के ही अप राधा पूजा जब तपनेम अचारा नहीं जानत हो दास तुम्हारा वनुप अनमग गिरिग्रिह माही तुम्रे बल हम धर्पत नाही पाए पराओ करी जोरी मनावों यही अवसर अब के ही कोह रामों जै अन्जन कुमार बलवंता शंकर सुवन भीर हनुमंता बदन कराल काल कुल धालग राम सहाई सदाप्रतिपालत फूट प्रेत पीशा चिन शाचर अगनी बिथाल काल मारी मर भिने मार तुर शपत राम की राखो नाथ मर जाद नाम की चनक सुता हरिधास कहावो तादी शपत भी लंब न लावो जै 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 धुने होते आकासा सुमिरत होए दुसह दुख नासा चरन शरन करी जोरी मनावो यही अवसर अब कही गोहराओ पुझू पुझू चल तो हिराम दुहाई पाए पराओ कर जोरी मनाई ओम चंग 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 चपल चलंता ओम हनु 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 मनता ओम हंग हाक देत कपी चंचल ओम संग खामी पराने खल दल अपने जन को तुरतो बारो सुमिरत हो यह अनंद हमारो यह बजरंग बान जही मारे ताही कहो फिर कौन उबारे बाध करें बजरंग बाण की हम्मत रक्षा करें प्राण की यह बजरंग बाण जो जापे ताते भूद पेत जब कापे भूब दे जो जपे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा प्रीम प्रतीति ही कपी धजएं सदा धर उर्ध्या देहिके कारज सेकल सुधर सिद्ध करें अन्मा ओम शत्रु मर्दिनी इन्नमा ओम शी अम्विका देवी इन्नमा ओम अधो सुधना नमः ओम तारका सूर सौहंत्री नमः ओम शुम्भा शुम्भा सौहंत्री नमः ओम श्री दूर्गा माता जगदंबा ओम श्री रक्षा करीन नमः ओम राक्ष सगनीन नमः ओम श्री चामुंदा नमः ओम अधो केथभा हंत्री नमः ओम नरकांतका नमः ओम भंधा सौहर मर्दिनीन नमः ओम श्री शिर्दि साइनात नमः ओम श्री शिवशक्ति पुत्र कार्थिके नमः ओम श्री कार्थिके नमः ओम सर्वा सौहर मर्दिनीन नमः ओम सर्व बाधा विनाशनी नमाः ओम सर्व सत्य गुरु मर्दिनी नमाः ओम सर्व भया आर्नी रोद्र रुपान नमाः साक्षाच्ष्री आदिशक्ति माताजे श्री मिर्मलादे व्याय नमुन नमाः There's a beautiful saying of Adi Shankaracharya, Tad Nishkala. Mano Bhujyamkara Chita Ninahum नच श्रोत्र जीत्वे नच घानल मेत्रे नच व्यो मभो मेर नते जो नवायो Chita Nananda Rupa Shivoham Shivoham Chita Nananda Rupa Shivoham Shivoham नच प्राण सन्यो नप्वै पंच वायो नवा सक्त धातु नवा पंच खोश नवात्पानि पादं नचो पस्त पायो Chita Nananda Rupa Shivoham Shivoham Chita Nananda Rupa Shivoham Shivoham नमेद्वे शरागो नमेद्वे लोग मोहो मदोर नईव मेनईव मासर्य भावा नधर्मो नचार्तो नकामो नमोश चितानन्दरूप शिवो हम शिवो हम चितानन्दरूप शिवो हम शिवो हम नपुन्यं नपापं नसाख्यं नदूखं नमंत्रो नतीर्तंद वेदानयना आहं भोजनं नईव मोजन भोक्ता चितानन्दरूप शिवो हम शिवो हम चितानन्दरूप शिवो हम शिवो हम नम्रत्योर्न शंका नमेजाति बेदः। पितानैव मेनैव मातानजन्दूप नवंदू नमेत्रंप शिवो हम शिवो हम शिवो हम चितानन्दरूप शिवो हम शिवो हम शिवो हम अहं निल्विकलकों नीराकाररोपों विगोत्वाच्च सर्वत्र सर्वेंद्रियानां नचसंगतं नईव मुक्ति ब्लमेया चितानन्दरूप शिवो हम शिवो हम चितानन्दरूप शिवो हम शिवो हम शिवो हम स्वेष्तरों, हanton ुष। कर्ला में करें आ थो या अवर्नेट ब्लिश्य य जान आवेर्न शी क्वैस्वनुखनेस य य reach I think this must be, everybody must remember by heart and must say in all the ashrams that's a very good way of remembering what you are. May God bless you. में मा कार्य करते हैं, सहिज योग का कार्य करते हैं, ऐसे समस्त, Divine Children of Shri Mataji, जो आज यहां उपस्तित है, सब को मेरा साधन नमन, आप सब का यहां हार्दिक का बिननतर, आज की समई ध्यान में, सरप्रतम हम Shri Mataji के अम्रित्वानी सुनेंगे, जहां Shri Mataji ने हरुमान जी के गुण बताए हैं, रामकाज कर्पे को आदोशन, देव कारे, ऐस शरीय कारे, हनुमान जी, तच्छन सिद्ध करते हैं, असदेव तदबर हैते हैं, अनुमान जी के पास, अश्ट सिद्ध नवनिदि के इदाद, इनके पास उस सिद्धियां हैं, अनिमा, महिमा, लगिमा, गरिमा, प्राकाट हैं, ये शित्ध, जिसे, ये छोटे हो सकते हैं, ये शाल हो सकते हैं, भारी हो सकते हैं, हलकी हो सकते हैं, जितना चाहिए होता हैं, हवा में ओर सकते हैं, सुक्ष मो सकते हैं, अतिसुक्ष, अनुमान जी कहीं भी प्रकट हो सकते हैं, उनके अंदर सभी श्रीय गुण हैं, सभी बंजदत्तों भेग, उनका कंट्रोल है, आईए, अपने चित को स्थिर करके, शिमादर जी के अमरित्वानी का यांशिस में, पूरा चित हर जगय से हटा लेंगे, और बाएं हिदे में रख देंगे, ओन रूप से इस्थे, ओन रूप से इस्थे, हरुमान जी के बारे में, क्या कहें, कि वो जितने शक्तिमान के, जितने गुलवान के, उतने ही वो शद्धाम है और भक्ति हो जाता है, अधिकतर उनुष जो बहुत बलवान हो जाता है, और इसके पास शक्ति आ जाती है, इसे हम लोग कहें कि राइट साइड़न हो जाता है, और वो अपने को इतना उचा समझता है, कि अपने आगेज किसी को भी नहीं बारता है, पर हर्मान जी एक विशेश देवता है, एक विशेश गुरधारी देवता है, कि जितने वो बलवान थे, जितने वो शक्तिशाली थे, उतने ही उनकी भक्ति, शक्ति के सुन, तूलन, जितनी शक्ति थी उतनी उनके अंदर भक्ति थे, यह संतुलन उन्होंने किस प्रकार पाला और उसमें रहे, यह एक बड़ी समझने की बार, जब हम सहाजोग में पार हो जाते हैं, और सहाजोग में हमारे पास अनेकी शक्तियां आ जाती हैं, उसी के साथ में हमें संतुलन भिया जाता हैं, हम प्यार करते हैं, और प्यार के सहारे, प्यार के शक्ति थे सहारे, हम अपने कारे में रत रहते हैं, वो कारे करते रहते हैं, इसी प्रकार Shri Harman Ji है, अत्यंत शक्ति सालित हैं, और उनके अंदर दईभी शक्तियां, उनके अंदर नवधा शक्तियां थे, जिसे कहते हैं, गरी मा, लगु मा, वो चाहे जितना बडा हो सकते थे, चाहे जितना छोटा हो सकते थे, अडी मा, छोटे बिलकुल बिलकुल बारिक हो सकते थे, यह तारी शक्तियां उन्होंने अपनी भक्ति से पाई इसका मतलब यह है कि भक्ति और शक्ति दोनों एक ही पीज जिसके अंदर शक्ति है और उसके अंदर भक्ति नहीं तो वो तो राक्षत हो जाता है और जिसके अंदर भक्ति है किन्तु शक्ति नहीं वो पादल हो जाता है दोनों के बीच में जो मद्यमार्क में है इस चीज को पाता है जिसे आप शक्ति कहिए चाहे भक्ति कहिए उसके शरीर का अंग अंग उसी से बनाता है इस उसकी विशेश्था के कारण आज वजरंग वजी को हम देश विदेश में भी उनकी बहुत अर्चना करते है मुझे आश्चे लगता है कि परदेश के जो चोटे लड़के हैं बच्चे हैं जब वो कोई सा भी चित्र बनाते हैं तो पहले हनुआ जी का ही चित्र बनाते हैं पिर दूसरे उनकी विशेश बात कि वो अर्ध मनुष्यते और अर्ध बानर थे महने पशु और मानौ का बड़ा अच्छा मिश्रन था तो हमारे अंदर जो कुछ भी हमने अपने उत्करांती में अपने एविलूशन में तीछे छोड़ा है उसमें की जो प्रेव और उसमें की जो आसक्ति चिज वो उन्होंने अपने साथ ले ले लेड़े जैसे के आप देखते हैं की गुरुों का अच्छ जो मार्ग माना जाता है जिसमें की गुरु के कौन से प्राणियों के सेवत माने जाने हैं सो कुट्य को माने हैं कुट्य में वो विशेष्टा है कि गुरु के जैसे एक साधत पूर्नतया समर्पित होता है और गुरु के सिवा उसका और कोई मालिक नहीं होता कोई और उसका इशार नहीं होता है हर समय वो अपनी जान लगा देता है अपने मालिक लिए इसी प्रकार एक समना चाहिए कि एक प्राणियों की उत्रांती में बना हुआ है जब वो मनुष्य के सानिद्य में आता है तो वो क्या सीथा है प्रम भक्ति इसका मतलब है भक्ति हमारे अंदर जन्मताहा बनियों पूर्नतया पहले हिसे हमारे अंदर भक्ति का भी बोया जब हम लोग इस दशा में नहीं थे मानों दशा बने थे तब हमारे अंदर भक्ति का उधव बहत हो जब भक्ति गोरी तरह से हमारे अंदर कमा गई आप किसी भी जानवर को ले ले लिए उससे आप स्नेहले, दरासा स्नेहले, दरासा प्यार दे वो इस तरह से आपसे निकट हो जाता है इस तरह आपको मानता है और इस तरह आपसे प्यार करता है घोडे की भी बात आपने सुने होगी कि घोडे जहां वो अपना स्वार जब दिल जाता है या वो मरने को होता है तो उसके उपर छाटाच भी इसी प्रकार अनेक हाथियों के बारे में बताच भी हाथियों की निष्ठा भी कमाल हुए और वो अपने मालिक कभी कोई तकलीफ नहीं देते और गर उन पे उनके मालिक पे गर कोई शेव या कोई ऐसा जानवर आकरमन करे तो हाती उसे लड़के-लड़के मर जाएगा पर अपने मालिक को हाती लगा लगा लेकाई यह जो रिष्टा एक मालिक का और ऐसा जा प्रेसे उंहे पहुचे है टानवरो का है ले इस रिष्टा थाही बेichth सहफ पहले इस्टे बन्दा हूए और इस रिष्टे के साट वो शक्ति भी हमको मिती हं जैसर मेंने बताया की हाथी लडते- Lडते मर जाएसे वो लड़ने की शक्ति भी रह प्रवाथी इसलिया है उसके अंदर वो प्यार और भग्ति है हम लोग कहते हैं कि Sahajयो ये प्यार का परमेश्वरी प्रेम कारिया है बातसरी पर इसी कारिय को करते वक्ति उसकी शक्ति भी उसी वनिये है अपनी चित्त को पून रूप से अपनी आत्मा में स्थेर कर लेंगे। शिमादरी आप्री कृपा से मैं एक शुद्त आत्मा हूँ, मैं शरी नहीं हूँ, मन बुद्धी अहंकार नहीं हूँ। जन्माम रिद्धि नहीं हूँ। मैं सच्चिदानच्यृ पात्मा हूँ, शिव का पृति बेम्भ हूँ में, शिव हूँ हूँ, शिव हूँ हूँ, शिव हूँ हूँ... आत्म में लीन होने देंगे चित को पून रूप से फील करेंगे अपनी आत्म को देरे धीरे अपने चित को रेर की हड़ी में लाएंगे एक दा मंदर वज नाड़ी में रेर की हड़ी के बीचों बीच मुराधार से सहस्त्राइद को पूरा चित भ्रम नाड़ी में सर्प्रता मुलाधार चक्र पे चित को स्थिर करेंगे श्री गनेश से बिंती करेंगे ये प्रभु श्री गनेश ये विक्न हर्था श्री गनेश श्री क्रपा कीजिए मेरे हर चक्र भी आफ विराजित हो जाएए उसी सच कर देजिए एसूस करेंगे प्रात्नकर्णी श्री हनुमांजी ए रामभक्त हनुमांज ये श्रीयकार को करने वले हनुमांजी मेरे सभी कारियों में आने वाली बाधाओं को संक्टों को दूर कीजिए आपके शक्तियां मेरे अंदर से बहें एसी कृपा कीजिए श्री गनेशी हनुमांदू नो जागरत है श्री भैरवनार जी का आवाहन करें के श्री भैरवनार जी कृपा कीजिए मेरे बाईयोर में जो भी समस्याएं हैं बाधाएं हैं उने दूर कीजिए मुझे परमेशरी का शुद्य यंत्र बना दीजिए पूरा चित्रेर की हटी के अंदर आवाहन किया है पधा रहे हैं उन्षी भैरवनार जी हनुमांदू जी करेंगे श्री मैसूस करेंगे उने तीनो नाडियों में रेव की हटी के अंदर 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 चित्र को ठाएंगे मूलाधार से स्वादिष्ठान तक स्वच्छ निर्मल पवित्रा सब को शुत्ध सारे ज्जाएं शुत्ध अब बोधिता बाल लग की महसूस करेंगे मूलाधार से स्वादिष्ठान तक ठंदर को महसूस करेंगे जित्र को ठाएंगे स्वादिष्ठान से नाभी तक शिलक्षमी जी की कृपाओं को महसूस करेंगे समाधाने बनने को महसूस करेंगे स्वादिष्ठान से नाभी तक ठंदर को महसूस करेंगे स्वादिष्ठान से नाभी और नाभी से उपर बढ़ते दे अनाहत तक शिचक दंबा के शिचनों नमन करेंगे महसूस करेंगे सभी देवी देवताओं को पूरे ब्रह्मान को पुर्ण से पार करेंगे सिचक दून तक करेंगे विच्ट में मादूर का आग में नहीं सूस करें दान ही दे में शीहनुमान शीराग विराजित है नमन करेंगे ए रामभक्त अदमान मेरे सब्री कारे को सित्ध कीजी ए शी क्रभु राम आग्या कीजी शीहनुमान शी को संकत मोच शीहनुमान रामभक्त शीहनुमान रामप्रिया शीहनुमान मैसूस करेंगे शीराम के साथ जाकर शीहनुमान शी को दाएं भागतें तीरी तीरी मत्य हिदे में आएंगे मा जग्दंबा को नमन करके मत्य हिदे से विशुति तो मा कुंधलनी को आते हुए महसूस करेंगे विशुति चक्र में शीराधा कृष्ण को महसूस करेंगे वाग चातुले और वाग माधुले रिस्ता हुआ थेचरी मुत्रा से अमृत परस्ता हुआ महसूस करेंगे शी राधा कृष्ण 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 राधा सब को शमा करेंगे, सब को शमा, रहां को की शमा, जिसने भी दुख दिया और परेशान किया सब को शमा, आग्या चक्र को महसूस करेंगे, खुलता हुआ, दबाव के साथ खुल रहा है आग्या चक्र, कुंडलनी मा बीच में से बुजरते हैं, प्रम रण म्स्रण के पाहरा देफ्ल। पूरह हिद्या का प्रकाश्ड, से हस्त sizin राहे हैं, उप्र से में पाहरा है। मैसूस करेंगे इसे हिस्तरार को हर चक्र शीमाता जी के शीचरनों से फैलता हुआ परम चैतने पूरे से हिस्तरार में फैलता है मैसूस करेंगे चित्र के माध्यम से हर एक जग्रत है जनक्रत है प्रकार्शित है शीचरनों में सरवस्त समर्पित करेंगे के परमेशरी मैं आपकी हूँ मेरा जीवन आपका है मेरा सब कुछ आपका है माँ मेरा सब कुछ आपका है मेरा जीवन आपका है सब कुछ समर्पित करेंगे तनमंधन जीवन तरिवाब व्यापार सब आपका है चित को इक तम हलका करेंगे शरेंडर करेंगे ज़स्त सरेंडर अल योबड़ी जीवन आपका है अल बर्ली प्रवल्प्लम्स अधर लोटेस फीट आप श्रीमादेज़ एक तम हलका हो जाएगे चित को ठाएंगे और बिंदू पे मैसूस करेंगे स्चक्र को बिंदू चक्र वले जहां कुन लीबान के बंधन लेते है वले ऐसे ज़रता हुआ परम जयतर पूरे शरीर में गिर रहा पूरे शरीर में गिर रहा चित को ठाएंगे बले ऐसे और उपर आकाश तक आकाश से अंतरिक्षत अंतरिक्ष से शोन सरुवत न जन न थन न वायू न अगनी न आकाश सब शोने श्री सदाशिक्ष समाए है शोने महसूस करेंगे शी सदाशिक्ष अनंत से रूप में इंफिनिती में करचरन कशतमब आकाया जमु करम जम्थ शवन न जम्थ शवन न जम्थ अन्थ न शन राध। जाँ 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 जा ही अनन्त यादी, मुझे अपने अंदर समा लेजी, मेरा वराण करने जी, अनन्त में समा जाएंगे, अनन्त में समा जाएंगे, समाजाएंगे हैं तो नचानाएंगे टामाएंगे हैं एरे देरे चित को बाहर लाएंगे, बात ना करेंगे, ये परम्पिता हां, हर कर्म के लिए, किसी भी प्रकार से गलत हो, उसके लिए हमेश शमा केज़े, शमा केज़े, शमा केज़े, शमा केज़े, शमा केज़े, तीरे तीरे अपने चित को अंतरिक्ष मिलाएंगे, करेंगे, नवकरों की परिक्रमा करेंगे, मांगल, बुद्ध, ब्रस्पठी, शुक्र, शने, सोरे, चंद्रमा, योडनेस, नप्चुम, लुटों, नवकरों की परिक्रमा करकें, थीरे थीरे चित को आकाश मिलाएंगे, आकाश से पूरे विश्य में, अपनी आत्मा का प्रकाश पैन लेदेंगे, अमेरिका, आफ्रिका, यॉरॉप, अश्या, अंटार्टिका, ऐस्ट्रेलिया, पर्देश में, हर शहर में, हर मनुष्य में, परम जादन फैन लेदेंगे, शीहनमान जी की समष्यक्तियों का प्रयोग करें, परमीत करें, जल में, थल में, वायू में, अग्मी में, आकाश, सरवत्र परम जादने फैला देंगे अपने चित्त से, बरसने देंगे परम जादने पूरे विश्व में, और नर नारी पे, और साधक पे, चित्त को समेटेंगे, अपने परिशित लोगों पर पर लाएंगे परम जदन, अपने परिवार पर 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 लाएंगे परम जदन, अपने अपने परिवार पर लाएंगे परम जदन, अपने चित्ट से. अपने चित्ट को पटूरेंगे से इस्तरार पिलाएंगे। अपने चित्ट को पटूरेंगे। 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 और श्राम करेंगे। अपने चित्ट को पटूरेंगे। अपने चित्ट को पटूरेंगे। अपने चित्ट को पटूरेंगे चित्ट को पटूरेंगे। दढ़ी, अलका बिटा, आज तो हनुमान जी के साथ बहुत सुन्धर सफर कराया तुमने, मा की क्रपा से, और राइट साइड तो ऐसा हो गया है, की जैसे बिल्ध कुल खली, बहुत बहुत आनंद आया है और मा की ऐसी परमकरपा रहे कि हनुमान जी सारे कारे शिद्ध करें और जो सक्ति और भक्ति के बारे मैं आज माने बताया वो सक्तियां और वो भक्ति माने हमें दी है हर कोई उसको पहचाने और उसको कारियान बित करी और मा का विशेश जो आशिरवात वे है वो हमीशा बना रहें और हम लोग ऐसे ही इतना आध्यात्मे को ठान की तरफ बढ़ते रहें तेंक यू मा और तेंक यू आपके इस प्यारे से बच्ठे को ज 이거는 हनुमान जी की कृपा संकर्टमोचन की कृपा सब पर बनी रहे पर सब कारे एक्तब वाईू की गती से हो भование कोत्र हनुमान के हापने तेया जाए अपने ठीवन अपना सबी कारे जिन्होंने इतने बड़े-बड़े कारें को अंजाम दिया रभुशी राम के हम चोटे-चोटे बालक हैं परकुल हमरे काम तो हैं कि बहुत हलकी फुल के हैं न तो नहीं रपा अनुमान जी के हम सब पे बने रहे हैं श्री माता जी साक्षा श्री हनुमान है हमें पता है वो आधी शक्ति है और हर देवी देवता के अंदर कुंडली सरूप में श्री माता जी की विराजमान है सब उनी के बालक है और जो पशों की एक विशेश शक्ती होती हम मनुश्य से जादा तो वो कुछ विशेश पशो जो एक तरह से हमारी भीदर हर से रूप में है शी गनेश हादी मुख्लिये में है शी हनुमान वानर का लिये में शी भैरवनाची विशेश जो स्वामी भक्त जानवर होता है जो माने बताया गुत्ता जो रहा तो वो तीनों ही मतलब जो पशो भक्ती समर्पन शक्ती ये सब हमारे भीदर कारे रहते ही है उनको अगर हम पहचाए तो हमको बहुत आसानी होगी इन सब का लाब उठाने में और इन शक्तियों के अपने अंदर बहते रहने देने में नहीं तो हम खुद ही अवरोध का कारण बन जाते है और इस शक्तियां हमारे अंदर से बहने पाते हैं ठीक है? तो कल कुछ सी ध्यान करेंगे अर परमेशरी ऐसी ही कुछ विशेश चीजों पे हमारा चित्त ले जाएं विशेश शक्तियों पे जो सहर्जयों के द्वारा हमें प्रात है और हम ऐसी ही चलते रहें मा के साथ तर मा के उंगली पकड़के उनके दिये चित पूरा उनको ही समर्वित है इस प्रातना के साथ आज की ध्यान को यहीं कंक्लूट करेंगे कल फिर मिलेंगे जैशुमाता जी जैशुमाता जी